आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, our question is name the spindle shaped cells present in the human body. अगर हम बात करें आपकी जो सेल्स होती हैं वो जो स्पिंडल शेप्ड की होती हैं, ऐसी सेल्स हमें ह्यूमन बॉडी के अंदर कहाँ देखने को मिलती है? तो ये जो सेल्स होती हैं ये आपकी होती हैं जो मसल सेल्स होती हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, इनकी जो शेप होती है वो आपकी स्पिंडल शेप्ड होती है। साथ साथ ये क्या होती हैं, ये सेल्स जो होती हैं ये जनरली आपकी अनब्रांच्ड होती है। तो अनब्रांच्ड सेल्स जो होती है और जो स्पिंडल शेप्ड होती है ये आपके कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं किसके, मसल सेल्स के। अब अगर हम बात करें आपका जो बॉडी के अंदर मस्कुलर टिश्यू होता है, ये आपके जो मस्कुलर टिश्यू होते हैं ये जनरली आपके तीन टाइप के होते हैं। पहला टाइप होता है आपका skeletal muscle tissue, second type आपका होता है स्मूथ मसल टिश्यू, और थर्ड टाइप जो कि आपका हार्ट के अंदर जो मसल सेल्स प्रेजेंट होती है उनको हम बोल देते हैं कार्डियक मसल टिश्यू। और ये जो आपके तीनों टाइप के जो टिश्यूज हैं या जो मस्कुलर टिश्यू होता है ये आपका एक तरह का क्या होता है, कनेक्टिव टिश्यू होता है, जो कि आपकी पूरी बॉडी को जोड़ के रखता है। और इसीलिए ये टिश्यू क्या प्रोवाइड करता है, ये हमारी पूरी बॉडी को एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है, एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है। सो, हमारा जो क्वेश्चन है कि हमें एक ऐसी सेल का नाम बताना है जिसकी शेप होती है वो स्पिंडल शेप्ड होती है और ये कहाँ प्रेजेंट होती है, ह्यूमन बॉडी के अंदर प्रेजेंट होती है। तो उन सेल्स को हमने बोल दिया आपका मसल सेल्स। तो मसल सेल्स है वो इस क्वेश्चन का आंसर है और ये आपकी अनब्रांच्ड और स्पिंडल शेप्ड होती है। With this thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।